ये हमने जो बैंगन और तर को है जो लगाया हुआ है, उसमें एक बड़ी मज़ेदार बात देखने को मिली है कि जो Red Pumpkin Beetle है, जो लालड़ी है, तो वो तर की बेल जो है उसको तो वो खा रही है, उसके पत्तों को तो वो खा रही है, लेकिन बैंगन को वो टच भी नहीं कर रही है। तो ये शायद इसका नाम इसलिए Red Pumpkin Beetle रखा हुआ है कि ये कद्दू जाति की जो सब्जियां हैं उन्हीं को खाएंगे। तो परसों जो हरियाणा में हिसार में जो प्रोग्राम था उसमें यही बात हम कर रहे थे कि पंजाब से जो साइंटिस्ट या ऑफिसर वहाँ जाते हैं जींद में, तो ये कहते हैं कि वहाँ पे तो कॉटन की खेती कर रहे हैं, डॉक्टर दलाल ने सिर्फ कॉटन में काम किया है, किसानों में ने सिर्फ कॉटन पे काम किया है। तो वहाँ पे जाके वो कीटों का विज्ञान समझने की बजाय तो उनका अपना एक नज़रिया है उसी को कि वहाँ पे तो कॉटन पे काम किया है तो उनकी टेक्निक हो सकता है सिर्फ कॉटन पे लागू होती हो। तो ये आप देख सकते हो कि जो हमने बात भी की थी कि कीट जो होते हैं, बहुत सारे कीट बहुफसली होते हैं, ख़ास तौर पे रस चूसने वाले, पत्ते खाने वाले, फूल खाने वाले। सिर्फ जो तना खाने वाले और फल खाने वाले कीट हैं वो अलग अलग फसल के अलग अलग होते हैं। जैसे बैंगन का जो तना तना और फल का छेदक कीड़ा है, फ्रूट एंड शूट बोरर, वो सिर्फ बैंगन को ही खाएगा। लेकिन बाकी सब्जियों में जैसे हेलिकोवर्पा है, हेलिकोवर्पा आर्मीगर है, तो वो कई फसलों में आता है। तो उन कीटों को अंग्रेजी में पॉलीफेगस या बहुफसली कीट आम भाषा में हम कहते हैं। तो जो कीट वहाँ पे आते हैं, कॉटन में आते हैं, मासा शाकाहारी कीट, रस चूसक है, तेला है, चेपा है, माइट है, वाइट फ्लाई है, मिलीबग है, वही कीट सब्जियों पे आते हैं। तो हमें वो विज्ञान समझ में आता है तो किसी भी फसल की हम बिना कीटनाशक की खेती कर सकते हैं। तो ये एक और देखने को मिला है कि जो ये लालड़ी है, Red Pumpkin Beetle है, तो ये सिर्फ आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे घूम रहा है, तो ये सिर्फ जो है इसी पे कद्दू जाति की जो बेल है उसी पे आता है, दूसरे पे नुकसान नहीं कर रहा है। हो सकता है करता हो, लेकिन ये मैंने आज ही देखा है कि कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कि ये सिर्फ जो है तर की जो बेल इसमें लगाई हुई है उसी को कर रहा है। अब ये साथ में देखिए कि ये लोबिया जो है ये वेल वाली फसल है, इसको वो नुकसान नहीं कर रहा है। यहाँ पे ये कद्दू की बेल है, ये आपके जुकीनी है, हाँ इस पर ये देखिए ये आया है।
तो यहाँ खीरे की बेल है, इस पे ये नहीं आया है। तो ये हमें समझना पड़ेगा, देखना पड़ेगा खेत में जाके। ये टमाटर है, टमाटर पे वो असर नहीं कर रहा है, उसका नुकसान नहीं कर रहा है। तो ये कीट करता क्या है, किन फसलों पे आता है और क्या नुकसान करता है, क्यों नुकसान करता है, अगर नुकसान करता है तो, और कितना नुकसान करता है। तो यहाँ हमें कोई ऐसा फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है, पौधे लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हम ऑलमोस्ट आपको हर दूसरे तीसरे दिन ये दिखाते हैं, तो आपको खेत में जाके देखना होगा। तो हिसार से जयपाल पुनिया जी, उन्होंने ये बताया था कि नए पत्तों को ये नुकसान नहीं करती हैं बेल के, वो बढ़ते रहते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है, सच है। <clears throat> यहाँ देखिए, अब इसमें ब्रांचिंग भी होने लगी हैं, एक, दो और तीन ब्रांच इस बेल में निकल चुकी हैं तो, और ये चौथी ब्रांच भी शुरू हो गई है। तो नए ब्रांच भी निकल रही हैं, नए पत्ते भी आ रहे हैं। तो यही विज्ञान है, विज्ञान खेत में ही समझा जा सकता है। आपको उस खेत का सर्वे करना है, खेत में बैठना है। धन्यवाद।